दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, रेलवे ने यात्रियों को दी राहत, कोरोना से पहले के नंबर और नाम से दौड़ेगी ट्रेनें, कम होगा किराया। जी हां, देश में कोरोना के केस कम होने के साथ ही रेलवे मंत्रालय ने यात्रियों को बड़ी राहत दी है। कोरोना संकट के दौरान पटरियों पर दौड़ रही स्पेशल ट्रेनों का संचालन मंत्रालय ने बंद कर दिया है। इससे यात्रियों को किराए पर राहत मिलेगी। इससे पहले कोरोना के दौरान यात्रियों को सफर के लिए तीस फीसदी ज्यादा किराया देना पड़ रहा था। शुक्रवार देर शाम रेलवे बोर्ड ने एक सर्कुलर जारी किया है। जारी सर्कुलर के मुताबिक ट्रेनों के प्रकार और यात्रा को लेकर नए दिशा निर्देशों के साथ नियमित किराए का संचालन किया जाएगा। ऐसी ट्रेनों की दूसरी श्रेणी विशेष मामले में किसी भी छूट को छोड़कर आरक्षित के रूप में चलती रहेगी। रेलवे के एक अधिकारी ने कहा कि इन स्पेशल ट्रेनों में यात्रा करने वाले यात्रियों को 30 प्रतिशत अतिरिक्त किराए का भुगतान करना होगा। कोविड के मामले नियंत्रण में होने के साथ मंत्रालय ने शुक्रवार की बैठक में प्री कोविड ट्रेनों के अनुसार ट्रेनों को फिर से शुरू करने का फैसला किया है। बड़ी खबर, अब सोलह को एक और विशेष अभियान की तैयारी में है बिहार सरकार, जाने इस बार क्या है प्लान। जी हाँ, स्वास्थ्य विभाग कोविड टीके से वंचित लोगों के लिए एक और टीकाकरण अभियान की तैयारी में है। स्वास्थ्य विभाग अब तक सात टीकाकरण अभियान चला चुका है, जिसमें डेढ़ करोड़ से अधिक लोगों को कोविड के टीके दिए जा चुके हैं। अगला अभियान 16 नवंबर को प्रस्तावित है। विभाग ने प्रस्ताव बनाकर मंत्री मंगल पांडे और अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की सहमति के लिए भेजा है। इनकी सहमति की प्रतीक्षा है। बड़ी खबर, एक माह में बिहार में डेढ़ लाख शादियां, धनतेरस और छठ के बाद अब साजा शादी का बाजार पचास हजार करोड़ का होगा कारोबार। जी हाँ, धनतेरस, दीपावली और छठ के बाजारों के बाद अब शादी का बाजार सज गया है। बिहार के व्यापारियों एक माह के लगन की तैयारी में है। दीपावली के फेस्टिवल सीजन में लौटी बाजारों में रौनक से उत्साहित है और बिहार में पचास हजार करोड़ के कारोबार की उम्मीद लगाए हैं। उम्मीद है कि 14 नवंबर देव उठान एकादशी से 13 दिसंबर तक एक महीने बाजार विस्तार हो जाएगा। Confederation of all India traders Bihar के अध्यक्ष अशोक कुमार वर्मा का कहना है कि शादियों के पहले चरण में देश में लगभग 25 लाख शादियों का अनुमान है। इस सीजन में देश में लगभग तीन लाख करोड़ रुपए के अधिक के कारोबार होगा। अकेले बिहार में इस सीजन में लगभग डेढ़ लाख से अधिक शादियां होगी। इससे पटना में लगभग पचास हजार करोड़ रुपए के व्यापार की पूरी उम्मीद है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में कम होगा बालू का दाम, छह हफ्ते में सर्वे कर नए सिरे से होगा घाटों का बंदोबस्त। जी हाँ, बिहार में नदियों से बालू खनन पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा रोक हटाने के साथ ही खनन विभाग खनन हरकत में आ गया है। एक और जहां खनन विभाग के अधिकारियों कोर्ट के आदेश के अध्ययन में जुटे रहे हैं, वहीं विभाग के मंत्री जनक राम ने दावा किया है कि छह हफ्ते में जिलों में सर्वे हो जाएगा। इसके बाद कुछ अन्य प्रक्रिया से गुजरना होगा। तमाम प्रक्रिया पूरी होने पर नए सिरों घाटों की बंदोबस्ती हो सकेगी। इसके साथ ही बालू के दाम भी घटाए जा रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि अभी आठ जिलों में खनन हो रहा है। पटना समेत भोजपुर, सारण, रोहतास, औरंगाबाद, गया, जमुई और लखीसराय में जल खनन शुरू होगा। आज की पहली खबर, बिहार के मखाना को जल्द मिलेगी ग्लोबल पहचान, जीआई टैग मिलने का रास्ता हुआ साफ। जी हाँ, बिहार के मखाना को जल्द ही ग्लोबल पहचान मिलेगी, इसको जीआई टैग मिलने का रास्ता साफ हो गया है। केंद्र सरकार के कंसल्टेटिंग समूह ने पटना में इसकी बैठक कर सारी बाधाएं दूर कर दी है। बैठक में आवेदक के दावों पर सत्यता की मुहर लगा दी गई है। साथ ही इसकी विशेषताओं और उत्पादक के स्रोत से भी केंद्र के अधिकारी अवगत हो गए हैं। अब जल्द ही इस उत्पाद को बिहार का मखाना के रूप में जीआई टैग मिल जाएगा। इसके बाद इसकी निर्यात भी तेज हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में अब जीविका दीदी चलाएगी मार्ट, नीतीश सरकार रूरल मार्ट खोलने की तैयारी में। जी हाँ, राज्य के अंदर महिला सशक्तिकरण को और ज्यादा बढ़ावा देने के लिए नीतीश सरकार बड़ा कदम उठाने जा रही है। निचले स्तर पर महिला सशक्तिकरण की तस्वीर पेश करने वाले जीविका दीदियों को अब सरकार मार्ट चलाने की जिम्मेदारी देने वाली है। सरकार जीविका दीदियों के लिए और ज्यादा रूरल मार्ट खोले जाने की तैयारी में है। बिहार में राशन दुकान चलाने में सहयोग करने वाले जीविका दीदियों को अब रूरल मार्ट के जरिए अन्य सामग्री बेचने का अवसर मुहैया कराया जाएगा। राज्य के ग्रामीण विकास विभाग में इसके लिए सभी जिलों को दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में प्रदूषण नहीं छोड़ रहा है पीछा, हर तरफ है कोहरा, जाने अपने शहर का मौसम का हाल। जी हाँ, मौसम विभाग के अनुसार बिहार में दो दिनों के बाद हवा के रुख में परिवर्तन के आसार है। 48 घंटों के बाद राज्य में पूर्वी हवा का प्रभाव आरंभ हो जाएगा, जिससे हवा की गति पाँच से सात किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावना है। साथ ही आपको बता दें कि बिहार में कोहरे का असर दिखने लगा है, जो आने वाले दिनों में और बढ़ने की संभावना है। साथ मौसम के तापमान में भी उतार चढ़ाव बरकरार है। बड़ी खबर, रोहतास में बनेगा बिहार का पहला बटरफ्लाई पार्क। रोहतास के इको पर्यटन स्थल तुतला भवानी धाम में होगा निर्माण, हर्बल पार्क को भी किया जाएगा विकसित। जी हाँ, रोहतास जिले के महत्वपूर्ण धार्मिक एवं इको पर्यटन स्थल तुतला भवानी में राज्य का प्रथम बटरफ्लाई पार्क बनाया जाएगा। साथ ही तुतला भवानी के समीप हर्बल पार्क भी विकसित किया जाएगा। रोहतास डीएफओ प्रद्युमन गौरव ने जिला स्थापना समारोह के समापन के समय घोषणा करते हुए जिला वासियों को यह बधाई दी है। साथ ही उन्होंने बताया कि इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बटरफ्लाई पार्क से पर्यटन को और बढ़ावा मिलेगा और क्षेत्र के इकोसिस्टम में भी सुधार होगा। तितलियां इकोसिस्टम की महत्वपूर्ण कड़ी है। तितलियां रहेगी तो मेढक और सांप भी आएंगे। कई प्रकार के कीड़े मकोड़े भी इस श्रृंखला से जुड़े रहेंगे। यहाँ ऐसे पौधे व घास लगाए जाएंगे जिनमें तितलियां अपने अंडे देती है। खबर बिहार के यात्रा का प्लान बना रहे पर्यटकों के लिए अच्छी खबर, 600 में करें नालंदा, राजगीर और पावापुरी की सैर। जी हाँ, सर्दी के मौसम की आहट शुरू हो गई है। इसी के साथ साथ बिहार के विभिन्न पर्यटन स्थलों पर भी घूमने का मौसम आ गया है। अगर आप घूमने की योजना बना रहे तो बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम का टूर पैकेज बेहतरीन विकल्प हो सकता है। जी हाँ, निगम की ओर से छह सौ रुपये में नालंदा, राजगीर और पावापुरी की सैर कराई जा रही है। टूर पैकेज की बुकिंग बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम के आर ब्लॉक स्थित कार्यालय से प्रतिदिन सुबह आठ बजे से शाम के आठ बजे तक की जा सकती है। टूर पैकेज के तहत यात्रा करने के लिए प्रति व्यक्ति छह सौ रुपये देने होंगे। यात्रियों को अपने भोजन की व्यवस्था खुद करनी होगी। आपको बता दें कि इस टूर पैकेज में नालंदा में नालंदा पुरावेश, नालंदा विश्वविद्यालय, राजगीर में विश्व शांति स्तूप, घोड़ा कटोरा, सोन भंडार गुफा, वेणुवन, राजगीर रोपवे, मनियार मठ, ब्राह्मण कुंड, पांडु पोखर और पावापुर में जल मंदिर की सैर कराई जाती है। बड़ी खबर, बिहार में तीन दिनों में मिलेगा नया पेयजल कनेक्शन, 24 घंटे के अंदर होगी मरम्मत। जी हाँ, पेयजल आपूर्ति की सारी शहरी योजनाएं नगर विकास एवं आवास विभाग के अधीन आने के बाद जलापूर्ति संयोजन से लेकर मरम्मत तक की समय सीमा तय कर दी गई है। विभाग ने नई व्यवस्था से जुड़ा संकल्प जारी कर दिया है। जलापूर्ति योजना में साधारण लीकेज के लिए 12 से 24 घंटे जबकि बड़े लीकेज के लिए अधिकतम तीन दिन से पाँच दिन का समय निर्धारित किया गया है। इसी तरह मोटर पंप में आई खराबी को दूर करने या साधारण मरम्मत के लिए 24 घंटे का समय निर्धारित किया गया है। इस दौरान योजना स्तर पर एक अतिरिक्त मोटर रखने का भी निर्देश दिया गया है। जल मीनार की सफाई भी 15 घंटे के अंदर करने की व्यवस्था की गई है। साथ ही अगर आप नया कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको तीन दिनों के अंदर नया कनेक्शन दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, साढ़े तीन करोड़ से एएन कॉलेज में बनेगा ई लर्निंग सेंटर, मिलेगी निःशुल्क सुविधा। जी हाँ, पटना के पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के एएन कॉलेज में जल्द ही e library cum e learning centre का निर्माण कराया जाएगा। इसको लेकर टेंडर की प्रक्रिया पूरी हो गई है। करीब साढ़े तीन करोड़ रुपए की लागत से उक्त सेंटर का निर्माण कराया जाएगा। उक्त सेंटर को कॉलेज बाहर के छात्र भी उपयोग कर सकेंगे, ऐसी व्यवस्था रहेगी। हालांकि बाहरी छात्रों को इसके लिए कुछ भुगतान करना पड़ सकता है, जबकि कॉलेज के छात्रों के लिए यह पूरी तरह निःशुल्क होगा। साथ ही आपको बता दें कि कॉलेज में उक्त सेंटर को 12 घंटे या उससे अधिक समय तक खुला रखने की योजना है। इस प्रकार छात्र लेट नाइट तक यहां ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं।
बड़ी खबर, मोबाइल टीम लगाएगी ग्रामीण इलाकों में door to door corona vaccine अभियान शुरू करने की तैयारी। जी हाँ, पटना जिले में ग्रामीण इलाके शहरी इलाके के मुकाबले अब भी कोरोना वैक्सीनेशन में पिछड़े हुए हैं। ग्रामीण इलाकों में वैक्सीनेशन को बढ़ावा देने के लिए अब डोर टू डोर वैक्सीन लगाने का अभियान शुरू किया जाएगा। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग से जिला वैक्सीनेशन कार्यालय को निर्देश भी आ चुके हैं। अब फाइनेंशियल गाइडलाइन का इंतजार किया जा रहा है। इसके आने के बाद इसी महीने से डोर टू डोर वैक्सीन लगाने का अभियान शुरू कर दिया जाएगा। इस अभियान के तहत वैक्सीन लगाने के लिए मोबाइल टीम गठित की जानी है। इस मोबाइल टीम में एक डाटा ऑपरेटर और एक एक एएनएम होगी। वे ग्रामीण इलाके में मोटरसाइकिल से जाएंगे। उनके पास मतदाता सूची के आधार पर बनाई गई सूची रहेगी। इसके बाद ऐसे लोगों की तलाशी की जाएगी जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं कराया है और उन्हें फिर वैक्सीन दी जाएगी। बड़ी खबर, अब हर 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाएगा देश। जी हां, आगामी 15 नवंबर को बिरसा मुंडा जयंती के मौके पर देश भर में जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को यह फैसला लिया है। केंद्र की ओर से जारी विज्ञप्ति में बताया गया कि यह दिवस हर साल मनाया जाएगा, जिसके जरिए आदिवासी समुदाय के गौरवशाली इतिहास व सांस्कृतिक विरासत को मान्यता मिलेगी। बिहार के विश्वविद्यालयों में एक साथ दो डिग्री कोर्स कर सकेंगे छात्र, यूजीसी ने चांसलर को लिखी चिट्ठी। जी हां, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्वीकृत प्रस्ताव पर तेजी से अमल हुआ तो अगले सत्र से नियमित डिग्री के साथ एक अतिरिक्त डिग्री कोर्स करने में विद्यार्थियों को छूट मिलेगी। इससे जल्द ही छात्र एक साथ दो डिग्री कोर्स की पढ़ाई कर सकेंगे। हालांकि इसमें से एक कोर्स नियमित पाठ्यक्रम के तहत होगा तो दूसरा degree course online distance learning course के जरिए किया जाएगा। यूजीसी ने एक ही विधा या दो अलग विद्यार्थियों को एक साथ दो डिग्री कोर्स करने के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इसके संबंध में राजभवन एवं कुलाधिपति कार्यालय को पत्र लिखा गया है। बड़ी खबर, 16-17 नवंबर से सीबीएसई की माइनर विषयों की होगी परीक्षा। जी हाँ, सीबीएसई दसवीं कक्षा के लिए माइनर विषयों की टर्म वन परीक्षा 17 नवंबर और बारहवीं कक्षा के लिए माइनर विषयों की टर्म वन परीक्षा 16 नवंबर से शुरू होगी। इसका शेड्यूल अलग से स्कूलों को भेजा जाएगा। मालूम हो कि बारहवीं के लिए मुख्य विषयों की टर्म वन परीक्षा एक दिसंबर और दसवीं के मुख्य विषयों की टर्म वन परीक्षा तीस नवंबर से शुरू होगी। इसकी डेट शीट बोर्ड ने 18 अक्टूबर को जारी की थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में फिलहाल आपके जिले में ठंड बढ़ी है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।